अरब सागर में 48 साल बाद अगस्त में चक्रवाती तूफान की आशंका जताई जा रही है। मौसम विभाग ने शुक्रवार सुबह कहा, गुजरात के करीब अरब सागर में ये तूफान 12 घंटे में देखने को मिल सकता है। तूफान का सबसे ज्यादा असर गुजरात में कच्छ में दिखेगा। यहां पैंसठ से पचहत्तर किमी प्रति घंटे की रफ्तार में हवा चलेंगी। तूफान के चलते राजकोट, जामनगर, पोरबंदर, जूनागढ़, द्वारका में भी भारी बारिश का अलर्ट है। कच्छ और राजकोट में स्कूलों की छुट्टी कर दी गई है। कच्छ में कच्चे मकानों में रह रहे लोगों को घर खाली करने का आदेश दिया गया है। कलेक्टर ने कहा कि जरूरत होने पर ही घर से बाहर निकले। गुजरात में एक हफ्ते में जारी बारिश के कारण बाढ़ के हालात बने हुए हैं। यहां चार दिन में बत्तीस लोगों की जान चली गई। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ के बाद सेना को भी तैनात किया गया है।